Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज Brahmastra Batch की Class-20 है और आज की क्लास में हम लोग Indian Literature के टॉप क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं फ्रेंड्स। तो आज की पूरी क्लास आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी इवनिंग 7 पीएम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग शाम को 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी GK/GS में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले एग्जाम में आप लोग GK/GS में बहुत अच्छा सा स्कोर कर पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित में से कौन नृविज्ञान, इतिहास और कथा साहित्य को जोड़ता है? Which of the following combines anthropology, history and fiction? First option है कमला मार्कंडे, सेकेंड ऑप्शन है मुल्कराज आनंद, थर्ड ऑप्शन है उपमन्यु चटर्जी, फोर्थ ऑप्शन है अमिताभ घोष। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन नृविज्ञान, इतिहास और कथा साहित्य को जोड़ता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Amitav Ghosh. चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा विभाजन पर आधारित उपन्यास नहीं है? Which of the following is not a novel based on partitions? First option है train to Pakistan, second option है sunlight on the broken column, third option है the shadow lines, fourth option है इन कस्टडी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विभाजन पर आधारित उपन्यास नहीं है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D in custody. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, सलमान रुश्दी की निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक 15वीं शताब्दी के स्पेन को प्रारंभिक बिंदु के रूप में संदर्भित करती है? Which of the following books by Salman Rushdie refers to 15th century Spain as the starting point? First option है Haroun and the Sea of Stories, second option है the Moor's last sigh, third option है सेम, फोर्थ ऑप्शन है ग्रिम्स।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, सलमान रुश्दी की निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक पंद्रहवीं शताब्दी के स्पेन को प्रारंभिक बिंदु के रूप में संदर्भित करती है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, ग्रिम्स। चलिए इससे आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। वह भारतीय अंग्रेजी कवि जिसने अपनी कविता में समय के प्रश्न को संबोधित किया है, the Indian English poet who address the question of time in his poetry is. First option है निसिम एजेकेल, सेकेंड ऑप्शन है आर पार्थसारथी, थर्ड ऑप्शन है ए के रामानुजन, फोर्थ ऑप्शन है गीव पटेल। बताइएगा दोस्तों, वह भारतीय अंग्रेजी कवि जिसने अपनी कविता में समय के प्रश्न को संबोधित किया है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B R Parthasarathy. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किसने उपन्यास द रिटर्न लिखा है? Who among the following has written the novel the Return? First option है बापसी सिधवा, सेकंड ऑप्शन है V S Naipaul, third option है K S Maniam, fourth option है पंकज मिश्रा। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किसने उपन्यास द रिटर्न लिखा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C K S Maniam ने। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, गिरीश कर्नाड की हैवदना जो मूल रूप से कन्नड़ में है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है। Girish Karnad Hayavadana originally in Kannada has been translated into English. First option है यू आर अनंतमूर्ति ने, सेकेंड ऑप्शन है खुद नाटककार द्वारा, थर्ड ऑप्शन है जी एस अमूर ने, फोर्थ ऑप्शन है ए के रामानुजन ने। बताइएगा दोस्तों, गिरीश कर्नाड की हैवदना जो मूल रूप से कन्नड़ में है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, खुद नाटककार द्वारा, बाय द ड्रामेटिस्ट हिमसेल्फ। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, फूल एक लघु नाटक है जो निम्नलिखित द्वारा लिखा गया है। Phool is a short play written by. First option है महेश दत्तानी, सेकंड ऑप्शन है आसिफ करबी भॉय, थर्ड ऑप्शन है गिरीश कर्नाड, फोर्थ ऑप्शन है पाओली सेनगुप्ता। बताइएगा फ्रेंड्स, फूल एक लघु नाटक है जो निम्नलिखित द्वारा लिखा गया है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Girish Karnad द्वारा। चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, गिरीश कर्नाड ने अपने नाटक है वदन का आधार थॉमस मान के ट्रांसपोज्ड हेड्स को क्यों बनाया? Why did Girish Karnad base the play Hai Watan on Thomas Mann's transposed heads? First option है एक मूल संस्कृत कथाओं का एक नकली वीरतापूर्ण प्रतिलेखन है। सेकेंड ऑप्शन है यह भौतिकवाद से संबंधित है। थर्ड ऑप्शन है यह घरेलू कलह से संबंधित है। फोर्थ ऑप्शन है यह प्राचीन काल से संबंधित है। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यह मूल संस्कृत कथाओं का एक नकली वीरतापूर्ण प्रतिलेखन है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वह भारतीय अंग्रेजी उपन्यासकार जिसने पहली बार भाषा और स्वदेशी अनुभव के प्रश्न को संबोधित किया वह कौन था? The Indian English novelist who first addressed the question of language and indigenous experience was. First option है मुल्क राज आनंद, सेकेंड ऑप्शन है आर के नारायण, थर्ड ऑप्शन है अरुण जोशी, फोर्थ ऑप्शन है राजा राव। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, वह भारतीय अंग्रेजी उपन्यासकार जिसने पहली बार भाषा और स्वदेशी अनुभव के प्रश्न को संबोधित किया वह कौन था?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Mulk Raj Anand ji थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जीवी देसानी की पुस्तक ऑल अबाउट एच हैटर किस शैली में लिखी गई है? GV Desani book all about H Hatter is written in which style? First option है stream of consciousness mode, second option है first person narrative mode, third option है पिकारेस्क मोड, फोर्थ ऑप्शन है नेचुरलिस्टिक मोड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, जेवी देसानी की पुस्तक ऑल अबाउट एच हैटर किस शैली में लिखी गई है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A stream of consciousness mode पे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन बादल सरकार का नाटक नहीं है? Which of the following is not a play of Badal Sarkar? First option है भूमा, सेकंड ऑप्शन है एवं इंद्रजीत, थर्ड ऑप्शन है that other history, fourth option है आगरा बाजार। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन बादल सरकार का नाटक नहीं है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी आगरा बाजार। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, शशि देशपांडे की दैट लॉन्ग साइलेंस का नामक कौन है? Who is the protagonist of Shashi Deshpande that long silence? First option है मोहन, सेकंड ऑप्शन है जया, थर्ड ऑप्शन है रति, फोर्थ ऑप्शन है कामत। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, शशि देशपांडे की दैट लॉन्ग साइलेंस का नायक कौन है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी जया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मिसलनी का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? Where was the Miscellany published? First option है साहित्य अकादमी से, सेकंड ऑप्शन है द राइटर्स वर्कशॉप से, थर्ड ऑप्शन है पेन से, फोर्थ ऑप्शन है साउंड लाइट से।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, मिसलनी का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B, the Writers Workshop से। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा नारीवादी उपन्यास नहीं है? Which of the following is not a feminist novel? First option है आशा पूर्णा देवी की सुवर्णलता, सेकंड ऑप्शन है राजम कृष्णन की Lamp in the Whirlpool, third option है चूड़ामणि राघवन की यामिनी, फोर्थ ऑप्शन है बानी वसु की द एनिमी विदिन। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा नारीवादी उपन्यास नहीं है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, Bani Basu की द एनिमी विदिन। ठीक है दोस्तों, और यह तीनों नारीवादी उपन्यास हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अमिताभ घोष का निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ सुंदरवन में एक द्वीप पर शरणार्थियों के कब्जे पर आधारित है? Which of the following books by Amitav Ghosh is based on the occupation of refugees on an island in the Sundarbans? First option है Sea of Poppies, सेकंड ऑप्शन है the Hungry Tide, third option है River of Smoke, fourth option है द ग्लास पैलेस। बताइएगा फ्रेंड्स, अमिताभ घोष का निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ सुंदरवन में एक द्वीप पर शरणार्थियों के कब्जे पर आधारित है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B, the Hungry Tide. ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट भी थे दोस्तों। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में करना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों।